Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें अब अप्रैल के महीने में हमने प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट किया है। और जैसे कि आपको बताया भी गया था कि प्रैक्टिस सेशन का डिजाइन कुछ इस तरीके से किया है कि दो सेट जो है डायरेक्टली आपके cgl के और दो सेट आपके डायरेक्टली CHSL के कराए जाएंगे। उसके बाद की जो प्रैक्टिस सेशन है उसमें हम जो कुछ, कुछ questions क्रिएट किए आप लोग के लिए, ऐसे कुछ questions हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो प्रैक्टिस सेशन 5 है आज जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिस सेशन 5। और यहाँ पर हूबहू आपके पेपर में जितने जितने सवाल जिस जिस टॉपिक से आते हैं बिल्कुल वैसा ही हमने डिजाइन किया है। और यहाँ पर सारे टॉपिक से के questions के साथ साथ जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी है वो भी हमने वेरिड रखा है। किसी में कुछ questions इजी, कुछ थोड़े मॉडरेट लेवल के questions भी है। एग्जैक्टली इसी तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा का पूरा SSC, CGL एंड CHSL का कोर्स ना सिर्फ कंप्लीट कराया गया है, बल्कि जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया भी था कि अगर आप 2 से 3 साल से प्रिपरेशन में है, आपका अगर सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो आप लोग के लिए भरपूर मात्रा पे प्रैक्टिस भी कराया जाएगा, ऐसा भी कहा गया था। और यहाँ पर अभी प्रैक्टिस सेशंस आपका कराया जा रहा है, ठीक है। तो इन्हीं कुछ बातों के साथ चलिए अब स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ बने रहिए शुरू से आखिरी तक, और एक एक सवाल जो भी मैं यहाँ डिस्कस करूं पहले आप भी एक बार ट्राई करिए, नहीं बन रहा है तो यहाँ सीखिए, और अगर बन रहा है फिर भी एक बार देखिएगा कि हमने इसको कैसे सॉल्व किया, क्योंकि कुछ short tricks भी होते हैं जो कभी-कभी हमको पता नहीं होते, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला सवाल दिया है, to do a certain work A and B work on alternate days, B beginning the work on the first day, A can finish the work alone in 37 days. If the work gets completed in 15 to by 5 days, then B alone can finish 3 times of the work, same work in how many days? तो देखिए यहाँ सवाल जो है ऑल्टरनेट डेज के ऊपर आधारित प्रश्न है। पहले पहले ऐसा होता था कि ए अगर 10 दिन में कार्य कर सकता है, बी अगर 20 दिन में कार्य कर सकता है, अगर ऑल्टरनेट डेज में कार्य हो रहा है तो बताइए कि कार्य कितने दिन में होगा। लेकिन आजकल जो है लेटेस्ट पैटर्न ऑफ questions में कुछ इस प्रकार के questions आ रहे हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पर ऑल्टरनेट डेज में काम करने पर टोटल टाइम कितना दिया हुआ है ये आपको यहाँ दिया हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ दिया 15 सही 2/5। देखिए अगर यहाँ पर 16 दिन होते काम तो सिंपल सी बात होती है कि बी और ए दोनों के दोनों 8 दिन और 8 दिन काम कर, लेकिन यहाँ पूरा का पूरा 16 दिन पूरा नहीं हुआ, 15 सही 2/5 दिन में कार्य हुआ। मतलब इसका मतलब यह है कि 8 दिन बी तो काम करेगा, लेकिन ए बेचारा जो है आखिरी दिन पूरा काम नहीं करेगा, तो 7 दिन तो पूरे होंगे, आखिरी दिन का दो, दो बटे पांच हिस्सा ही काम होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर समझना है चीजों को। अब देखिए जैसे ही आपने देख लिया कि यहाँ 8 दिन और यहाँ पर 7 सही 8/5 दिन में कार्य हो रहा है, तो ऐसे आपको समझना है कि अब यहां से बी ये दिया हुआ है कि ए जो है क्योंकि 37 डेज में पूरा काम करता है तो ए का हिस्सा समझ में आ जाएगा, ठीक है।
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बी ने कार्य को स्टार्ट किया था, तो बी फिर ए फिर बी फिर ए, इस तरीके से सात दिन पूरे हो जाएंगे। आठवां दिन बी का पूरा कंप्लीट होगा, लेकिन आठवां दिन ए का पूरा कंप्लीट नहीं होगा, जिसका दो सही दो बटे पांच हिस्सा ही पूरा हो रहा है, ठीक है। अब देखिए इससे ये समझ में आता है कि अगर मैं इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन को कन्वर्ट करूं फ्रैक्शन में तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव प्लस टू करोगे तो थर्टी सेवन, ठीक है, थर्टी सेवन बाय फाइव आएगा, ठीक, थर्टी सेवन बाय फाइव। यानी कि ए ने जो काम किया वो thirty seven by five days का काम किया। मतलब देखिए ए ने काम किया तो कितना किया, ये thirty seven by five days का काम कर रहा है, और एक्चुअली आपको पता है कि ए पूरे काम को थर्टी सेवन डेज में करता है, तो वर्क डन बाय ए जो होगा वो कितना होगा, थर्टी सेवन बाय फाइव तो पूरा है और डिवाइडेड बाय थर्टी सेवन कर लीजिए, तो इसको काटेंगे, मतलब एक बटे पांच हिस्सा कार्य का जो है वो ए करता है। अगर एक बटे पांच हिस्सा कार्य का ए करता है तो चार बटे पांच हिस्सा बी करेगा। मतलब कार्य का एक बीस परसेंट अगर ए कर रहा है तो कार्य का जो बाकी बचा हुआ हिस्सा है वो कौन करेगा, वो बी करेगा, ठीक है। तो अब देखिए सवाल यहां से क्या पूछ रहा है उसको थोड़ा सा ध्यान देना। तीन गुने कार्य को करने में कितना समय लगेगा। देखिए ये सारी चीजें हमने डिटेल में डिस्कशन किया कि अगर चार बटे पांच हिस्सा ए बी जो है आठ दिन में करता है तो पूरे कार्य को करने में जो टाइम लगेगा, मतलब एक यूनिट कार्य को करने में बी को जो समय लगेगा वो eight divided by four by five होता है। मतलब यहां से पांच जो है उठ करके ऊपर आ जाएगा, ठीक। तो अगर मैं इसे काटूं, चार से कटेगा दो बार, मतलब दस दिन में दस दिन लग रहे हैं इसे पूरे कार्य को करने में। लेकिन सवाल ये नहीं था, सवाल था कि तीन गुणे कार्य को करना है। अगर तीन गुणे कार्य को करना है तो तीन गुणे कार्य के लिए तीन गुना समय लगेगा, थर्टी डेज, ठीक है। तो पूरे कार्य को करने में तो दस दिन लग रहा है, लेकिन जब तीन गुणे कार्य है तो यहां पर थर्टी डेज लग जाएंगे इसको काम कंप्लीट करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Monthly salaries of A and B are in the ratio five is to six. Both of them get a salary increment of two thousand rupees. What is the new, uh, what is the and the new ratio becomes eleven is to thirteen. What is the new monthly salary of A? देखिए यहां पर आपको एक चीज दिखाई दे रहा होगा ग्यारह, new monthly salary of A जो है ग्यारह है, तो यहां पर आप देखेंगे कि बाईस है, तो यही इसका उत्तर होना चाहिए ट्वेंटी टू। क्लियर है? लेकिन अगर फिर भी पूरा सॉल्व करना चाहते हैं तो फाइव रेशियो सिक्स था, इसमें हमने इसका भी दो हजार रुपए बढ़ाया, इसका भी दो हजार रुपए बढ़ाया, तो यहाँ पर कितना आ गया रेशियो, दोनों में हमने दो हजार रुपए इसका भी बढ़ाया और दो हजार रुपए इसका भी बढ़ाया, दोनों को जब दो हजार दो हजार बढ़ाओगे तो कितना हो रहा है, तो यहाँ पर ग्यारह अनुपात तेरह हो रहा है, ठीक है। देखिए एक चीज आप समझना, यहाँ पर सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे होते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट भी आप लगा सकते हो, क्रॉस प्रोडक्ट से भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले आप ये समझिएगा कि यहां पर जो वैल्यूज है ना, इसका डिफरेंस सेम होना चाहिए। ऐसे कंडीशन में जब दोनों वैल्यू बराबर बराबर बढ़ रही है तो डिफरेंस तो सेम होना चाहिए था ना, लेकिन यहां अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो दो का डिफरेंस, यहां आप डिफरेंस देखेंगे तो एक का डिफरेंस, मतलब रेशियो जो है ये बैलेंस्ड नहीं है।
यहां अगर दो का डिफरेंस आ रहा है दोनों में तो यहां भी दो का डिफरेंस आना चाहिए था, क्योंकि दोनों को आपने बराबर अमाउंट से बढ़ाया। तो अगर इसको दो गुना करना है तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, ये वैल्यू बन जाएगा दस, ये बन, बन जाएगा बारह, मतलब ये दस अनुपात बारह हो गया। अब ये बात समझ में आती है कि यहां भी दो का डिफरेंस, यहां भी दो का डिफरेंस, रेशियो बैलेंस्ड है। और जब ये बैलेंस हो गया तो आप देखेंगे कि बारह से आपने इसको बढ़ाया एक यूनिट से, दस से आपने इसको बढ़ाया एक यूनिट से, एक यूनिट बराबर दो हजार रुपया है। तो अब एक ही जो सैलरी है वो बढ़ने के बाद ग्यारह यूनिट की है, तो अगर एक यूनिट इतना है तो ग्यारह यूनिट मल्टीप्लाइड बाय दो हजार करोगे तो यहाँ पर आ, कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे सर यहाँ पर बाईस हजार रुपए आ जाएगा। ठीक, यहां तक मेरी बातों से आप सहमत होंगे। दूसरा क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट। क्रॉस प्रोडक्ट के बारे में जब यहां सपोज करिए कि वैल्यू अलग अलग आते हैं, ऐसे कंडीशन में आपको क्रॉस प्रोडक्ट लगाना होता है। अभी मैं बता देता हूं कि इनिशियल रेशियो क्या है, फाइव इज टू सिक्स है, फाइनल रेशियो क्या है, इलेवन इज टू थर्टीन है, और चेंज कितने का हो रहा है तो प्लस टू थाउजेंड का यहां पर भी चेंज, और अनुपात यहां पर भी प्लस टू थाउजेंड का चेंज। तो क्रॉस प्रोडक्ट में मैंने आपको बताया है कि आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है। तो फाइव इंटू थर्टीन कितना, sixty five minus of sixty six तो माइनस वन आ रहा है, ठीक, माइनस वन का वैल्यू यहां से ग्यारह इंटू दो हजार तो फोर्टी, ट्वेंटी टू थाउजेंड और तेरह इंटू टू थाउजेंड तो ट्वेंटी सिक्स, मतलब दोनों का डिफरेंस जो है माइनस का चार हजार आ रहा है। एक यूनिट बराबर कितना है, चार हजार के। अब एक यूनिट का मतलब क्या, इनिशियल वाले रेशियो की बात हो रही है, तो ये जो पांच यूनिट है डायरेक्टली आप यहां पर मल्टीप्लाई करने की गलती मत करना, ये जो एक यूनिट है पहले वाले रेशियो का होता है, तो पांच यूनिट का मतलब कितना होगा, पांच यूनिट का मतलब बीस हजार होगा। मतलब एक ही सैलरी इंक्रीमेंट होने के पहले बीस हजार थी, और जब आपने दो हजार से इंक्रीमेंट कर दिया तो दो हजार जोड़ दोगे तो यहां पर बाईस हजार आ जाएगा। तो देखिए मैंने इस सवाल को आपको अलग-अलग तरीके से समझाया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Average of age of 11 students of the class increased by 2 months when two of them 18 years of age and 20 years of age are replaced by two new students. What is the average age of the new students? देखिए समझिएगा यहां से क्या बोलना चाह रहा है प्रश्न। 11 स्टूडेंट्स थे, इन 11 स्टूडेंट्स के समूह, समूह में एक जो 18 वर्ष का बच्चा है और एक जो 20 वर्ष का बच्चा है, दोनों को हमने इस ग्रुप से बाहर कर दिया और इन दोनों के जगह पे दो नए लोग को ले आए। तो यहां जो एवरेज है, ये जो एवरेज है ये 2 मंथ्स से बढ़ गया, ठीक है, 2 मंथ से इनका जो एवरेज इंक्रीज हो गया। अब समझिएगा कि ये जो नए लोग आए उनका क्या एवरेज है आपको निकालने को बोला जा रहा है, थोड़ा सा समझिएगा बात को। अगर जो नए लोग आ रहे हैं वो अगर 18 साल और 20 वर्ष के ही होते, मैं ये कह रहा हूं कि जो नए लोग आ रहे हैं अगर वो 18 और 20 वर्ष के ही होते तो यहां पर जो 11 वर्ष का जो आयु है, जो एवरेज, मतलब कि इनका जो 11 का जो एवरेज है वो चेंज नहीं होना था, लेकिन चेंज हुआ। कितने से चेंज हुआ, 2 मंथ से बढ़ गया, यानी 22 महीने उनका सम बढ़ गया होगा। तो इसका मतलब जो नए लोग आए ए और बी, सपोज ए और बी नए लोग आए, इनका जो एज होगा ए प्लस बी बराबर हो जाएगा अट्ठारह प्लस बीस, अट्ठारह प्लस बीस का मतलब हो गया कितना, 38, ठीक है, प्लस ये जो है दो महीने से एवरेज बढ़ा रहे हैं 11 लोगों में, मतलब टू इंटू इलेवन, इतने महीने और ज्यादा होंगे क्योंकि हम वर्षों में बात कर रहे हैं, 38 वर्ष है तो इसको वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए 12 से डिवाइड करना पड़ेगा। क्लियर। अब देखिए इसका एवरेज आपको निकालना था, तो एवरेज का मतलब क्या होता है, A plus B divided by two, तो डिवाइडेड बाय टू करूंगा तो ये 19 बन जाएगा और ये वाला 2 कट जाएगा, ठीक है। मतलब ग्यारह, 19 वर्ष तो पूरे हो गए और ये ग्यारह बटे बारह का मतलब होता है 11 महीना, मतलब कि ये जो सी है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो डिविएशन से बहुत सारी चीजें बहुत इजीली कैलकुलेट हो जाती है, आपको बस ये समझना है कि बैलेंस कर, कैसे करें चीजों को। यहाँ रिप्लेसमेंट का सवाल है तो मैं कह रहा हूं कि 18 वर्ष और 30 वर्ष का दो बच्चे अगर बाहर गए, दो बच्चे अगर 38 वर्ष होता है इनका सम, तो फिर एवरेज में कोई चेंज नहीं होना था, लेकिन चेंज हुआ, बढ़ गया वैल्यू, मतलब ये 38 वर्ष से थोड़ा और ज्यादा लाएंगे, कितना ज्यादा, इतना ज्यादा लाएंगे कि एवरेज 11 लोगों का 2 मंथ से बढ़े। 11 महीने में दो मंथ, 11 लोगों का 2 मंथ से बढ़ने का मतलब 22 महीना ज्यादा है इनका एज, और क्योंकि ये ईयर्स में है, इसको भी ईयर्स में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइडेड बाय 12 करना पड़ेगा, ये ईयर्स में आ गया, और ये ए प्लस बी का सम है, तो एवरेज क्या होता है, A plus B divided by 2, तो इसको 2 से हमको डिवाइड करना पड़ेगा, तो उत्तर आ जाएगा 19 months and 11, 19 years and 11, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, if the petrol prices are raised by 20%, the percentage by which the car owner must reduce his consumption so as to not increase the expenditure. बहुत अ-, आसान सा सवाल है, आप लोग अच्छे से जानते हैं, एक्सपेंडिचर बराबर होता है प्राइस मल्टीप्लाइड बाय कंजम्पशन। बोल रहा है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ना नहीं चाहिए, यानी प्रारंभिक मूल्य एक है तो अंतिम मूल्य भी एक होगा। इस 20% का मतलब आप सब जानते हैं, 20% का मतलब वन बाय फाइव होता है। कहने का मतलब अगर आपने कहा कि प्राइस जो है वो एक बटे पांच से बढ़ रहा है, मतलब अगर प्रारंभिक मूल्य 5 होगा तो अंतिम मूल्य 6 होगा। मतलब कंजम्पशन के बारे में हम अब क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं। देखिए समझिए यहां पर कि आपको यहां पर एक ऐसा चीज मल्टीप्लाई करना है कि यहां पर इसका वैल्यू जो है वो 1 आए, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी इसका व्युत्क्रम मल्टीप्लाई करने पर ही ऐसा हो सकता है, मतलब यहां आपको फाइव बाय सिक्स मल्टीप्लाई करना होगा। तो मैंने यहां पर सारी चीजें इनिशियल वैल्यू जो है वो डिनोमिनेटर में लिया है, फाइनल वैल्यू जो है न्यूमरेटर में लिया है, ठीक है, प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य। तो यहां से अगर आप देखें तो 6 से घटकर 1 हो गया, तो परसेंटेज डिक्रीज जो है ये हो रहा है 1 का divided by 6 multiplied by 100, और वन बाय सिक्स का परसेंटेज वैल्यू बच्चा बच्चा जानता है sixteen two by three percentage, sixteen two by three percentage, जो कि बी है सवाल का सही उत्तर। क्लियर है? चलिए बहुत आसान सा सवाल है। एक हाउस है, ठीक है, a house and a shop were sold for 1 lakh each. In the transaction in the house sale resulted in a loss of 20%, whereas the shop sale it into a 20% profit. What is the entire transaction resulted in? तो no profit no loss, profit of rupees 1 by 24 lakh, loss of rupees 1 by, uh, 12 lakhs, loss of rupees 1 by 18 lakhs. सबसे पहली बात तो आपको समझना है, जब दो वस्तुओं का सेलिंग प्राइस सेम होता है और एक को जितने प्रॉफिट परसेंट पर बेचा दूसरे को उतने ही लॉस परसेंट पर बेचा, तो वहां पर लॉस होता है, ये तो आपको कंफर्म पता होना चाहिए। हाँ, अगर यहां पर बोल देता कि एक घर और एक दुकान दोनों को एक लाख रुपए में बिके के जगह पे खरीदे होते, तो ऐसे कंडीशन में पहला वाला आंसर होता, क्योंकि अगर प्रॉफिट परसेंट और loss percent cost price same वाले कंडीशन में आ जाए तो उस कंडीशन में answer no loss no gain होता है। लेकिन ऐसे कंडीशन में जब सेलिंग प्राइस सेम है और एक में जितने का प्रॉफिट हो रहा है दूसरे में उतने का ही लॉस हो रहा है, ऐसे कंडीशन में हमेशा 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 इसका लॉस होता है। और इसका मतलब ये वाला उत्तर और ये वाला उत्तर गलत है। और लॉस कितने का होता है ऐसे कंडीशन में, तो वो होता है भाई इसका स्क्वायर, मतलब 20 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 100, यानी चार परसेंटेज का लॉस होता है। और चार परसेंटेज का लॉस का मतलब वन बाय ट्वेंटी फाइव का लॉस, मतलब अगर मैं यहां से 25 हमारा टोटल सीपी हुआ तो हमारा जो टोटल एसपी होगा वो माइनस का वन हो जाएगा, यानी कि 24। और आप लोग जानते हैं यहां पर कि हमने यहां पर एक हाउस को और एक शॉप को दोनों को एक लाख रुपए में बेचा था, मतलब कुल मिला के इस 24 का जो टोटल दाम होगा वो दो लाख रुपए होगा। और लॉस कितने का हो रहा है, लॉस एक यूनिट का हो रहा है, तो एक यूनिट का वैल्यू हो जाएगा टू डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फोर, और अगर दो से काटा जाए तो one by twelve lakhs, one by twelve lakh जो है इसका उत्तर होगा, ठीक है, वन बाय ट्वेल्व लाख मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर है। ये हो गया भाई शॉर्ट ट्रिक। लेकिन अगर आपको यहां पर कोई ऐसे सवाल मिल जाए जिसमें कि सेलिंग प्राइस सेम होने के साथ साथ बराबर बराबर प्रॉफिट परसेंटेज या लॉस परसेंटेज नहीं दिया है, तो ऐसे कंडीशन में क्या करना है वो अब मैं डिस्कस कर लेता हूं, जो कि हमने नॉर्मल क्लासेस में भी डिस्कस किया है। एक बार और समझ लेंगे। बीस परसेंट का मतलब आप लोग जानते हैं वन बाय फाइव होता है, तो चाहे यहाँ फाइव वन बाय फाइव, यहाँ पे भी वन बाय फाइव होगा। मतलब अगर हम यहाँ पर हाउस की बात करें तो हाउस को लॉस में बेचा गया, मतलब पांच पे खरीद कर चार पे बेचा गया। और शॉप की बात करें तो इसको बीस परसेंट प्रॉफिट मतलब पांच पे खरीद के छह पर बेचा गया। लेकिन सवाल में एक चीज और दिया है कि दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। सेलिंग प्राइस अलग-अलग कैसे हो सकता है, चार और छह अलग-अलग नहीं है, सेलिंग प्राइस सेम है तो पहले इसको सेम करना जरूरी है। सेम कैसे करेंगे, तो भाई इसका चार और छह का एलसीएम होता है बारह, तो मैं इसमें पहले वाले में तीन मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो यहां भी तीन मल्टीप्लाई होगा, दूसरे वाले में दो मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो यहां भी दो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये वैल्यू बन गया बारह और ये वाला वैल्यू भी बन जाएगा बारह, ये वाला वैल्यू बन जाएगा पंद्रह और ये वाला वैल्यू बन जाएगा दस। अब सवाल में दिया है कि दोनों एक एक लाख में बेचे गए, ये भी एक लाख में बेचा गया, ठीक, और ये भी एक लाख में ही बेचा गया।
ओवरऑल क्या हुआ तो वो यहां से पता चल जाएगा कि आपने इन दोनों को खरीदा 25 में, इन दोनों को बेच रहे हो तो यहां पर 24 रुपए में। अगर आप देखेंगे तो रेशियो यहां पर वही बना ना जो अभी पहले बना था 4% के लॉस में, वही यहां से भी आ रहा है। लेकिन ऐसे कंडीशन, इस अप्रोच को वही यूज करना जब यहां पर 20% और 20% के अलावा कुछ और वैल्यू दिया है। अगर दोनों 20% दिया तो हमारे पास शॉर्ट ट्रिक है, उस शॉर्ट ट्रिक को लगाइए कि लॉस बराबर क्या होता है, 20 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 100। हमेशा लॉस होता है जब सेलिंग प्राइस सेम होता है ऐसे कंडीशन में, ठीक। अब अगर 12 का वैल्यू 1 लाख दिया हुआ है तो लॉस कितने का हो रहा है, तो लॉस 1 यूनिट का हो रहा है, तो 1 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा 1/12 लाख, ठीक है। तो रुपीज 1/12 लाख जो है इतने की हानि हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से देखेंगे। अगला सवाल जो है आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। यहां क्या दिया हुआ है, A sells bicycle to B at a profit of 20%, B sells to C at a profit of 20%, C pays rupees this much, then what is the cost price of A. देखिए जो भी कॉस्ट प्राइस ए का रहा उसने इसमें कमाया कितना, 20%। 20% कमाने का मतलब 120/100 हो जाना। अब ये जो चीज है ये क्या है भाई, ये सेलिंग प्राइस है ए का, सेलिंग प्राइस है ए का। सेलिंग प्राइस जो ए का है वही बी का कॉस्ट प्राइस होगा। क्यों? क्योंकि ए बी को बेच रहा है, तो ए ने जितने पर बेचा बी ने उतने पर खरीदा। तो ये जो अभी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है ये बी का कॉस्ट प्राइस है। और बी ने सी को सेल किया कितने पर, तो 25% के प्रॉफिट, प्रॉफिट पर, मतलब इसमें फिर से उसने 25% से बढ़ा दिया। और ये क्या है, अब ये है भाई सी का सेलिंग, सी का कॉस्ट प्राइस, क्योंकि बी सी को बेच रहा है तो सी ने खरीदा इतने पर, तो 225 के बराबर होगा। क्लियर? आप इसको और छोटा करके लिख सकते हैं कि ये सिक्स बाय फाइव होगा, इसको और छोटा करके लिख सकते हैं कि ये फाइव बाय फोर होगा। ये भी सही है, दोनों के दोनों सही है, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं 20% का मतलब वन बाय फाइव होता है तो यहाँ सिक्स बाय फाइव आएगा, 25% का मतलब वन बाय फोर होता है तो यहाँ फाइव बाय फोर आएगा, ठीक है। 5 और 5 कट गया, थ्री बाय टू आ गया, 2 से काटोगे ती-, ये इसको 3 से काटोगे इसको तो 75, इस 2 को दूसरे तरफ भेज देते तो कॉस्ट प्राइस ए का कितना आएगा, ये आ जाएगा वन फिफ्टी रुपीज, ठीक है। आसान है सवाल, बट ऐसा जो प्रश्न है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और इस पैटर्न के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो ये डिस्कस करना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सिंपल इंटरेस्ट का सवाल दिया हुआ है, a sum of 20,750 rupees will be will, uh, is left by a will by a father to the to be divided for the two sons at the age of 18 years and 20 years of age, so that when they attain a maturity at rupees 24 years, 24 years, ठीक है, ये 24 years पे है, ठीक है, maturity at 24 years, the amount received by each of them at 5% simple interest will be same. Find the sum allotted to the elder son. देखिए जो बड़ा बच्चा है ना वो 20 साल का है, जो छोटा बच्चा है 18 साल का है, दोनों को मिलाकर जो पिताजी है वो 20,750 रुपए छोड़ देते हैं कि आप दोनों के लिए इतने रुपए हमने छोड़ दिए।
अब होता क्या है, जैसे ये लोग 24 साल के होंगे तो 5% ब्याज के हिसाब से साधारण ब्याज में दोनों को बराबर बराबर हिस्से का जो है अमाउंट मिलता है। तो पहले तो ये जानना जरूरी है कि अमाउंट कितने मिलेगा। देखिए सबसे पहले आप समझिए कि जो छोटा बच्चा है, ठीक है, जो यंगर सन है और जो एल्डर सन है। यंगर सन की मैं बात करूं तो यंगर सन जो है 18 वर्ष का है, एल्डर सन की बात करूं तो 20 वर्ष का है। इसको अगर देखें तो 24 साल का जब ये होगा और 24 साल का जब ये होगा तो इसके पास जो पैसा छोड़ा जाएगा वो 6 वर्षों के लिए यूज होगा। इसके पास जो पैसा छोड़ेगा वो तो केवल 4 वर्ष के लिए यूज होगा। साथ में 5% ब्याज की दर इसमें भी है, 5% ब्याज की दर इसमें भी है। अब साधारण ब्याज की अगर मैं बात करूं तो आप सब अच्छे से जानते हैं, भली भांति जानते हैं कि यहां उसको 20% का इंटरेस्ट मिलेगा, लेकिन यहां पर उसको 30% का इंटरेस्ट मिलेगा। तो अमाउंट जो मिला, यंगर ब्रदर को जो अमाउंट मिला वो वाई का 130% होगा। एल्डर ब्रदर को जो अमाउंट मिला वो ई का कितना होगा, सपोज करिए वाई मिला इसको, इसको ई मिला, तो एल्डर जो ब्रदर है उसको जो अमाउंट मिलेगा वो 120% मिलेगा। क्योंकि अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, तो प्रिंसिपल जो है वो 100% होता है अपने आप में, तो ई का 100% प्लस ई का 20% कितना हो गया, 120% इसका अमाउंट हो गया। यहां y का 100% और y का 30% दोनों जोड़ दोगे तो 130% यहां मिलेगा। यहां से आपको बहुत अच्छी चीज जो पता चल रही है वो है इन दोनों का रेशियो, क्योंकि अगर मैं परसेंटेज परसेंटेज काट दूं, बारह बारह काट दूं, तो y डिवाइडेड बाय 12 बराबर है e डिवाइडेड बाय 13। तो आपके पास एल्डर सन और यंगर सन को किस रेशियो में पैसे बांटने हैं इसका रेशियो पता चल गया। जैसे ही इसका रेशियो पता चला तो आपको सवाल में निकालना था एल्डर सन को कितना मिलेगा, तो आप देख सकते हैं अनुपात में यहाँ 13 है, डिवाइडेड बाय 13 प्लस 12 जो कि हो गया 25, मल्टीप्लाइड बाय जो टोटल वैल्यू दिया है 20,750 रुपया, ठीक है। 25 से अगर काटा जाए तो यहाँ 200 है ना, 208 बार कट जाएगा, फिर 75 है तो 3 बार, ठीक, और 0 इतने बार जाएगा, ठीक है। चलिए 13 से इसको मल्टीप्लाई करें 10,400 आ रहा है, और ये 3 है तो यहाँ 390 भी आएगा, मतलब 10,790 रुपया जो है एल्डर सन को मिलेगा, ठीक है। A is the correct answer for this question. इसी अंदाज में आपको questions को सॉल्व करना है, ठीक है। परसेंटेज में आप सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट के questions को रो-, ला सकते हैं और परसेंटेज में ही आपको सारे questions को सॉल्व करना है। इसी अप्रोच में मैंने आपको पूरा सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ाया है। इसी अप्रोच में आप लोग सॉल्व करेंगे तभी जाके आपका जो है समय बचेगा। नहीं तो अगर यहाँ पर simple interest is equal to P R T by hundred, amount is equal to principal plus, uh, interest, ये सब अगर आप लिखने लगे एग्जाम में तो आपका जो है टाइम ज्यादा लगेगा, एक मिनट से ज्यादा समय, और एक मिनट से ज्यादा समय मतलब कुछ ना कुछ questions आपका छूटेगा पेपर में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Ratio of the length of two train दिया हुआ है चार अनुपात तीन, रेशियो ऑफ their speed दिया हुआ है six is to eleven. What is the ratio of the time taken to cross the pole? देखिए जब भी कोई ट्रेन किसी पोल को पार करती है तो अगर ये ट्रेन है, ये पोल है, पोल एक पॉइंट, पॉइंट ऑब्जेक्ट है, तो जो टाइम होता है वो डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड है, बच्चा बच्चा जानता है। इस केस में डिस्टेंस कुछ और नहीं है, बल्कि डिस्टेंस जो है वो आपके ट्रेन की लंबाई होती है, लेंथ ऑफ ट्रेन। स्पीड वही होगा जो ट्रेन की स्पीड होगी। तो जब आपको यहां दे दिया दो ट्रेन की लंबाई का अनुपात दे दिया और इनके गति का अनुपात दे दिया, तो आपको एक खंबे को जब पार करने का अनुपात पूछा जा रहा है तो ये डायरेक्टली क्या होगा, चार डिवाइडेड बाय छह, इसकी गति, इसका लेंथ डिवाइडेड बाय इसकी गति, अनुपात में यहां आगे क्या आ जाएगा, इसकी लंबाई डिवाइडेड बाय इसकी गति, ठीक है। तो यही इसका उत्तर होगा। इसको काटेंगे तो दो बाय तीन आएगा, ग्यारह को इधर भेज देते हैं बाईस, तीन को यहां भेज देते हैं तो नौ, ठीक। तो बाईस अनुपात नौ जो है सवाल का सही उत्तर है। A is the correct answer for this question. बहुत आसान सवाल है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A number when divided by 899 remainder is 63. If the same number is divided by 29, what is the remainder? तो आपको बस ये देखना है कि 29 क्या इसको पूरी तरह से काट रहा है। देखिए 29 थ्री ज़ा 87 होता है, फिर 29 आ रहा है तो 31 से पूरा कट रहा है, मतलब जो आंसर होगा वो यही होगा कि 29 जब इसको काटे, 63 को काटे, तो जो रिमाइंडर बचे वही आपका उत्तर होगा। तो 63 डिवाइडेड बाय 29 आपको करना है, दो बार काटोगे तो 58 होगा, माइनस करने पर 5 आ जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या है, 5 है। B is the correct answer for this question. Clear है? चलिए अच्छा ठीक है, कुछ लोगों को हो सकता है समझ में नहीं आ रहा होगा। भाई देखिए ये मैंने नंबर सिस्टम में डिटेल में आपको समझाया है। एक रूल जो रिमाइंडर थ्योरम में हमने देखा है, डिविडेंड बराबर होता है divisor into quotient plus remainder. तो जब आप इस नंबर को डिवाइड करते हैं 899 से, तो 899 आपका डिवाइजर हो गया, ये आपका क्वोशेंट हो गया, रिमाइंडर 63 आ रहा है। अब सवाल कह रहा है कि भाई आप इस नंबर को किससे डिवाइड करिए, 29 से डिवाइड करिए। तो 29 से डिवाइड करोगे तो मैं यही कह रहा हूं कि 29 इसको तो पूरी तरह से काट रहा है ना, three eighty seven plus twenty nine मतलब थर्टी वन क्यू यहाँ पर पूरी तरह से कट गया इंटीजर वैल्यू। तो जो रिमाइंडर बचेगा वो सिक्सटी थ्री बाय ट्वेंटी नाइन, यहीं से बचेगा रिमाइंडर। तो इसको एक बार काट लीजिए, 5 जो है उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर दिया हुआ है, आपको बताना है कि 100 से 200 के बीच में जो नेचुरल नंबर्स है जो 3 से डिविजिबल है, ठीक है, 100 से 200 के बीच में जो 3 के गुणज है, इन सब का आपको योग निकालना है। तो ऐसी कौन-कौन सी संख्या है, 100 से बड़ा सबसे छोटा जो नंबर होगा वो 102 आएगा, क्योंकि देखिए 99 जो है 3 से डिविजिबल होता है, इसमें 3 जोड़ोगे तो ये पहला नंबर होगा जो 100 से 200 के बीच में आएगा। अगला नंबर जो है ये इसके बाद प्लस 3 करने पर 105 आता है, इसके बाद 108 आता है, इस तरीके से चलेगा कहां तक, तो आप कहेंगे सर 198 तक चलेगा, क्योंकि 99 का दुगना 198 होता है। इसमें अगर 3 जोड़ दिया जाए तो अगला नंबर जो है 201 आएगा, जो कि 100 से 200 के बीच में नहीं है। अगर हम देखें इसका डिफरेंस, तो ये 3 का डिफरेंस यहां पर, इसमें भी 3 का डिफरेंस, ठीक है, इस तरीके से 3 का डिफरेंस चल रहा है। तो इसको हम कहते हैं फर्स्ट टर्म ए, इसको हम कहते हैं लास्ट टर्म एल, और ये कॉमन डिफरेंस डी कहलाता है। तो ऐसे कंडीशन में सम का वैल्यू होता है एन बाय टू into first term plus last term, ये होता है एपी का फॉर्मूला, क्योंकि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बन रहा है, इसका योगफल निकालना हम जानते हैं। तो पहला टर्म 102 है, इसमें 198 जोड़ोगे, दोनों का वैल्यू कितना हो गया, सम करने पर 300 आ रहा है, तो ये 300 हो गया, डिवाइडेड बाय 2 आ रहा है, तो यहाँ पर डिवाइडेड बाय 2 लिख लेते हैं। मल्टीप्लीकेशन है, नंबर ऑफ टर्म्स निकालने के तरीके अलग अलग है। सबसे पहले तो नंबर ऑफ टर्म्स निकलता है L minus A divided by D plus एक से, तो एल माइनस ए मतलब 198 माइनस 102, 96 होता है। 96 डिवाइडेड बाय डी मतलब 3, तो 96 डिवाइडेड बाय 3 करोगे तो 32 आ गया, 32 प्लस का 1, ठीक है, ये वाला प्लस 1 भी होगा, मतलब 33 टर्म्स है, तो 33, ठीक है। 2 से काटोगे तो 150 आएगा, 150 से इसको मल्टीप्लाई करोगे 45 प्लस 45 यानी 495, और एक जीरो भी है, 4950 जो है इसका उत्तर सही होगा, ठीक है। अच्छा, ये अगर फॉर्मूला आपको याद नहीं है तो मैंने दूसरा एक और तरीका आपको क्या बताया, 1 से लेकर 200 तक और 1 से लेकर 100 तक का 3 के मल्टीपल निकालने का तरीका है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन से, जिसको आप जानते हैं। तो या तो आप n को इस फॉर्मूले के तहत निकाल सकते हैं, या 1 से लेकर 100 तक जो 3 के मल्टीपल होते हैं इसका वैल्यू होता है 100 डिवाइडेड बाय 3 का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, जो कि 33.33 होता है। इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन लोगे तो 33 आएगा। 1 से लेकर 200 तक जाओगे तो यहाँ पर वैल्यू जो आएगा 200 डिवाइडेड बाय 3 का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होगा, जो कि 66.66 होता है, तो 66, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस लेना है, इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ, 33 हुआ, मतलब 100 से 200 के बीच में जो 3 के मल्टीपल्स है वो है 33 नंबर्स। तो ये n को 33 निकालने के तरीके अलग-अलग है, चाहे आप इससे लगाइए चाहे आप इससे लगाइए, जो कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, ठीक है। अल्टीमेटली आंसर जो है वो आपके सम के फॉर्मूले से आता है, जो हमने एपी में डिस्कस किया है नंबर सिस्टम में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां से कुछ डेटा इंटरप्रिटेशन के सवाल देखेंगे। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, बोल रहा है यहाँ पर सवाल कि दिए गए इसको आ, मतलब कि पाई चार्ट को अध्ययन करके उत्तर देना है हमें। सबसे पहले यहाँ पर दिया है distribution of the students percentage wise passed in an examination in an institute. तो ये पहला जो है परसेंटेज वाइज कितने लोग पास हुए, यहाँ पर 1200 लोग में दिया हुआ है, और कितने लोग अपीयर हुए, तो 1800 लोग अपीयर हुए थे। लेकिन यहाँ डिग्री मान में दिया है कि कितने कितने लोग ए से, बी से, सी से, डी से, ई से, अलग-अलग इंस्टीट्यूशन से अपीयर हुए थे। और यहाँ परसेंटेज वाइज दिया है कि अगर टोटल 1800 में से 1200 पास हुए तो ए से कितने पास हुए, बी से कितने पास हुए, ये आपको परसेंटेज में दिया है। तो पाई चार्ट दो तरीके के होते हैं, डिग्री वाला भी होता है, परसेंटेज वाला भी होता है। लेकिन अगर डिग्री वाला है तो ये टोटल वैल्यू 360 डिग्री में निकलता है, परसेंटेज वाला है तो टोटल वैल्यू 100% में निकलता है। ये मैंने आपको बताया है। चलिए अब देखिए सवाल क्या दिया हुआ है, इसको समझते हैं और कोशिश करते हैं इसको सॉल्व करने की, ठीक है। If the ratio of the number of boys and girls who pass from institute A is five to six, A से जो लड़के और लड़कियां पास हो रही हैं उनका जो अनुपात है वो है पांच अनुपात छह, and 40% of the students who pass from institute D are boy. तो इंस्टीट्यूट डी से जितने लड़के पास हुए उसका 40% है। तो what is the ratio of the number of boys who Passed from institute A to the number of boys who passed from institute B. तो सबसे पहली बात यहाँ पर अब इसका कोई भी यूज नहीं है, इसका कोई भी यहाँ पर यूज नहीं है, केवल पास वाले की बातें हो रही है। तो ए में कितने पास हुए तो आप कहोगे 22% पास हुए, और डी में कितने पास हुए तो डी में यहाँ पर 20% पास हुए, करेक्ट। दूसरी बात, जब अनुपात निकालने की बारी आई, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं स्पेस और बनाने के लिए इसको इधर लिख लेता हूं, ठीक। ए और डी की बात हो रही है तो ए में 22% पास हुए, इसको मैं यहां लिख लेता हूं, और डी में जो पास हुए 20% पास हुए, इसको मैं यहां लिख लेता हूं। दूसरी बात आपको यह बताना है अनुपात जो बॉयज पास हो रहे हैं, ए में जो पास हुए उसमें अनुपात फाइव इज टू सिक्स का है, तो यहां पर जो बॉयज होंगे वो फाइव बाई इलेवन होंगे, करेक्ट। और डी की बात करें तो 40% बॉयज पास हुए तो, तो अनुपात यहां पर आ जाएगा चार डिवाइडेड बाय दस का। तो अगर जीरो जीरो को कट कर दूं, इस 11 को कट कर दूं तो दो बार कटेगा, इस दो से कट कर दूं दो को, मतलब पांच अनुपात चार जो है इस सवाल का सही उत्तर है। Five is to four is the correct answer. तो यहां से आपका जो रेशियो है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा इतना। देखिए रेशियो की खूबी यही है कि आपको इस 1200 की कोई जरूरत नहीं है, आप परसेंटेज में ही वैल्यूज को निकालिए, क्योंकि 1200 वाला फैक्टर तो दोनों तरफ मल्टीप्लाई होना ही है, साथ में जो परसेंटेज है वो भी कैंसिल हो रहा है। तो मैं परसेंटेज भी नहीं लिख रहा हूं, डायरेक्ट 22 और 20 लिख रहा हूं, क्योंकि परसेंटेज जो है वो कैंसिल हो जाएगा ना, दोनों तरफ सेम है। तो कॉमन चीज जो होती है रेशियो में उसको लेने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ आपके स्क्रीन के ऊपर है, एक हिस्टोग्राम दिया हुआ है, तो पहले समझते हैं क्या है, ऊपर इंस्ट्रक्शन है, इसको समझिए। यहाँ पर in a factory there are 39 workers been categorized in groups of A B C D E. तो ए बी सी डी ई पांच ग्रुप है जिसमें कैटेगराइज किया गया। कैसे कैटेगराइज किया है, तो on the basis of their daily wages, तो डेली वेजेस के हिसाब से क्लासिफाई किया गया है इनको, ठीक है। तो 100 के मल्टीपल में चीज है। It is ensured that the daily wage of no worker is exact multiple of 100। दूसरी बात, ये 100 के मल्टीपल है, मतलब 2 से 3 के बीच का मतलब 200 से 300 के बीच में, 4 का मतलब 400, 5 का मतलब 500, 6 का मतलब 600, 700, इस तरह। तो 200 से 300 के बीच में 5 लोग हैं, 300 से 400 के बीच में 9, 400 से 500 के बीच में 12, 500 से 600 के बीच में 11, 600 से 700 के बीच में 2 लोग हैं। इस तरीके से यहां पर चीजें दी हुई है। अब यहां से आपको क्या समझना है कि आपको जो रेशियो निकालना है, किसका रेशियो है, तो 200 से ज्यादा लेकिन 400 से कम, तो ये 200 से ज्यादा और 400 से कम, इसके बीच में कितने लोग हैं, 5 प्लस 9 मतलब कि 14। तो यहां पर अगर आप देखें तो यही उत्तर होगा, क्योंकि यहाँ 14 है। अनुपात 400 से ज्यादा और 600 से कम, 400 से अधिक और 600 से कम, तो 400 से अधिक मतलब इससे आगे, 600 से कम मतलब इससे पीछे, मतलब ये 23 आ गया, तो यही इसका उत्तर होगा, ठीक है। चलिए रेशियो वाले सवाल जो है सबसे आसान होते हैं। अब देखिए यहाँ दिया कंपनी ईयर दिया है 2010, 11, 12, 13, 14, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, यहाँ पर कंपनी के नाम दिए हुए हैं, ठीक है, 5 कंपनी है और 6 वर्ष है। सवाल देखिए, 6 अलग-अलग वर्ष के दौरान 5 अलग-अलग कंपनी में शामिल होने वाले सेल्समैन का हजारों में संख्या दिया, मतलब फ्लिपकार्ट में 2010 में 2.4 दिया है, मतलब 2400 सेल्समैन ज्वाइन हुए थे। इस तरीके से आपको रीड करना है। अब सवाल क्या दिया है, what is the difference between the total number of salesman in Flipkart.
तो आपको फ्लिपकार्ट का डेटा चाहिए कब कब का, तो 10, 11 और 14 का, together to the number of salesman who joined in Snapdeal in 2014। तो स्नैपडील का केवल एक ही वर्ष का चाहिए 2014 का, तो स्नैपडील का 2014 का जो डेटा है वो है 6.5, लेकिन फ्लिपकार्ट का 10, 11 और चौ-, अ, 14 चाहिए, तो 10, 11 और 14 तीनों आपको यहां से माइनस करना होगा। तो देखिए जब आपको डिफरेंस लेना है तो बताइए भाई इसका टोटल वैल्यू कितना आएगा। अगर मैं देखिए 1.7 और इसको जोड़ दूं, बहुत ही स्मार्टली आप कैलकुलेशन करेंगे, क्योंकि देखिए टाइम कम होता है ना, तो ये 7 और ये 3 देखकर समझ में आ रहा है कि कंप्लीट हो जाएगा ये, तो मैंने 7 और 3 17 और इसको जोड़ा तो टोटल 6 यहीं पे हो गया, कितना इन दोनों को जोड़ने पे 6 आ गया। तो इसका डिफरेंस अगर मैं ले लूं पहले ही तो 0.5 यहां पर बचेगा ना, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी 6 है, 6.5 है, मतलब इस तरफ अब 0.5 बचा है। तो मैं क्या करूंगा, इसमें 0.5 और कम करूंगा तो थ्री पॉइंट, अ, वन पॉइंट नाइन आएगा, ठीक है, 1.9 आएगा। और ये 1000 में चल रहा है चीजें, तो इसमें 1000 मल्टीप्लाई करोगे तो 1900 इसका उत्तर होगा। तो बहुत मिनिमम पेन चलाना है, माइंड के ऊपर यानी दिमाग के ऊपर ज्यादा जोर देना है, तभी जाके जो है स्पीड बढ़ेगा एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन्थ नंबर का सवाल आपके स्क्रीन पर यहां दिया हुआ है, आइए इसको सॉल्व करेंगे। देखिए पहले पढ़ना जरूरी है, क्या दिया है, Jan, Feb, March, April, May, June, dealer A B C D E, मतलब डीलर और यहाँ मंथ दिया हुआ है, तो नंबर क्या है उसको समझ लेते हैं, ठीक है। स्टडी द फॉलोइंग ग्राफ। तो number of cars sold by dealers A B C D E during the first 6 months of 2018। तो 2018 वर्ष में पहले के 6 महीने में ये अलग-अलग डीलर ने कितना कितना यहाँ पर सेल किया है कारों को, ये बताया गया है यहाँ पर। अब एक बार सवाल समझ में आ गया तो यहां से पढ़िए, average number of cars sold by C in Feb April May exceeds the number of cars sold by dealer E in January by X, what is the value of X. तो देखिए यहां पर आपको एक्स का वैल्यू निकालना है, फिर एक्स कहां पे है, प-, 40 से 45 के बीच में कि 50 से 55 के बीच में कि 45 से 50 के बीच में कि 55 से 60 के बीच में, ये आपको डिटरमाइन करना है। पहले एक्स क्या है ये समझ लीजिए। एक्स है भाई सी कार का एवरेज फरवरी अप्रैल मई का, तो सी कार का एवरेज फरवरी अप्रैल और मई का, इसका आपको एवरेज निकालना है, ठीक है। और दूसरी बात क्या है, ई का जनवरी में जो सेल हुआ, ई का जनवरी में यानी ई का जनवरी में जो सेल हुआ वो ये हुआ, तो आपको इसका एवरेज निकालना है और इसका इससे डिफरेंस लेना है, जितना डिफरेंस आएगा फिर बताना है एक्स कहां पे लाई कर रहा है। देखिए परसेंटेज नहीं है, बस exceeds the number of cars of dealer E by X बोला है, मतलब डायरेक्ट डिफरेंस के ऊपर है ना कोई प्रतिशत के ऊपर। चलिए सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहां से इसमें जैसे हम देखें सवालों को तो आपको थोड़ा स्मार्टली सोचना है। आप यहां पर एग्जाम लिखने जा रहे हैं SSC का, जिसमें आपके पास टाइम कंस्ट्रेंट होता है, तो सोचिए कि बिना पेन चलाए कैसे यहां पर इसको जोड़ें। देखिए ये जो 25 है और ये जो 35 है इसको अलग कर लेते हैं, क्योंकि ये 600 बन जाएगा, ये 600 बन जाएगा। 25 और 35 को अलग करने पर कितना हो गया, 60 हो गया। और इस 60 को अगर मैं इस 540 में भेजूं तो ये भी 600 बन गया, ये भी 600 बन गया, ये भी 600 बन गया। तो नंबर एग्जामिनर ऐसा सेट करता है कभी भी ध्यान देना कि लगता है कैलकुलेटिव है, बट अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा समझिए कि ये भी 600, ये भी 600, ये भी 600, मतलब एवरेज तो 600 ही हो गया। और 600 में किसका अंतर पूछ रहा है आपसे? 600 का अंतर इससे पूछ रहा है 548 से। तो बताइए मौखिक तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं ना। 600 का अंतर इसका इसके साथ जो है वो अंतर कितने का बना? 52 का डिफरेंस बना। अब 52 अगर x का वैल्यू है तो x किसके किसके बीच में होगा? 50 से 55 के बीच में होगा। तो 50 से 55 के बीच में मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो गया। ऐसे ही आपको एग्जाम में सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए, तो चार डीआई के प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, चारों हमने डिस्कस किया। अब देखिए अलजेब्रा के कुछ questions यहां से देखते हैं, एक एक करके सारी चीजें समझेंगे। देखिए x का वैल्यू है रूट टू प्लस टू और यहां पर आप देख रहे हैं टू एक्स स्क्वायर भी है, x भी है। देखिए इस तरह के प्रश्न मैंने आपको पहले भी कराया था, वहां पे मैंने आपको बताया था डायरेक्टली अगर आप x का वैल्यू डालोगे उत्तर तो आना ही है, लेकिन थोड़ा सा सोचिए कि मैं कैसे टाइम को कम करूं। 10 सेकेंड आपको इसी टाइम में या सोचने में लगाना है कि पेन चलाने के पहले सोचना है कि कैसे करें। क्या इसको x plus one by x वाले फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं? क्योंकि देखिए ये टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे टू है, यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर है, यहाँ माइनस का थ्री है। तो अगर मैं ऊपर नीचे x से डिवाइड कर लूं, किससे डिवाइड कर लूं? ऊपर नीचे अगर x से डिवाइड कर लूं, ये बन जाएगा टू एक्स। पहला वाला जो वैल्यू बन जाएगा टू एक्स, ये माइनस का थ्री अलग हो जाएगा x से काटने पर, ये बन जाएगा minus two by x, correct. अब देखिए यहां से क्या हुआ, इसको अगर रीअरेंज कर ले हम लोग, इसको अगर रीअरेंज कर ले तो बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका minus two by x minus three, यहां से ये बन जाएगा three x minus three by x और माइनस का चार, ठीक है। अब अगर मैं इन दोनों से दो को कॉमन निकालूं, दो को कॉमन निकालने पर अंदर बचेगा x divided by x minus one by x. इन दोनों में से अगर मैं तीन को कॉमन निकालूं तो बन जाएगा x minus one by x, ये हो जाएगा भाई, ठीक है। अब यहां x minus one by x निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। x आपके पास है रूट फाइव प्लस टू, क्या वन बाय एक्स का वैल्यू आप लोग निकाल सकते हैं? ये हो जाएगा one by root five plus two. इसको भी आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं, ये चीजें माइंड में कैलकुलेट हो जाती है कि अगर मैं रूट फाइव माइनस टू और रूट फाइव माइनस टू को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड करूं तो नीचे जो बनेगा ये बन जाएगा रूट पांच का स्क्वायर जो कि है फाइव माइनस टू का स्क्वायर मतलब फोर, मतलब डिनोमिनेटर क्या हुआ फाइव माइनस फोर जो कि हो गया वन, मतलब इसका वैल्यू जो है वन हो गया। तो मैं यहां पर इसके जगह पे लिख सकता हूं कि वन बाय एक्स का वैल्यू जो है वो क्या है, रूट फाइव माइनस टू है। सवाल में आपको x minus one by x का वैल्यू चाहिए तो x minus one by x करोगे रूट पांच रूट पांच कट जाएगा, टू माइनस माइनस टू करने जाओगे तो प्लस का टू मतलब चार। क्या सवाल में दम है? देखिए यहां पर x plus x minus one by x का वैल्यू चार है तो यहां पर टू इंटू फोर करोगे एट माइनस थ्री आएगा, थ्री इंटू फोर करोगे तो बारह माइनस का चार आएगा, इसको माइनस करने पर फाइव डिवाइडेड बाई एट जो है सवाल का उत्तर है। फाइव बाई एट का मतलब आप लोग जानते हैं जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव होता है। अब इसको कैसे याद रखें, जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव होता है, इसको कैसे याद रखा जाए?
चलिए इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा डिस्कशन आप लोग के साथ कर लेता हूं। देखिए फॉर एग्जांपल आप समझना यहां से 12.5% परसेंटेज का वैल्यू क्या होता है, ये होता है वन बाई एट। इसका मैं अगर डबल कर दूं तो आएगा 25 परसेंटेज, जो कि होता है टू बाई एट, जिसको हम लिखते हैं वन बाई फोर। ठीक, इसका वैल्यू क्या है, टू बाई एट है, जो कि क्या होता है, वन बाई फोर होता है। ठीक है, तो परसेंटेज वाली चीजों में ये सारी चीजें हमने देखा है। अगर मैं इससे 37.5 परसेंटेज लिखूं तो ये होता है थ्री बाई एट, और अगर मैं यहां पर ठीक है 50 परसेंटेज लिखूं तो 50 परसेंटेज 12.5 इंटू फोर होता है, मतलब फोर बाई एट, जिसका मतलब क्या होता है, तो आधा। इसके आगे बढ़ोगे तो 62.5% आएगा, जो कि होता है फाइव बाई एट। और यहां पर अभी अभी जब फाइव बाई एट आया तो मैंने ओरली इसको बता दिया कि 0.625 होता है। ऐसा क्यों होता है ये अभी आपको समझ में आया होगा। तो चीजों को कनेक्ट करिए, एक चीज जहां पड़े हो दूसरी जगह यूज नहीं होगा ऐसा नहीं है। कैलकुलेशन में चीजों को याद रखने से भी कई बार कैलकुलेशन आसान होता है। इसमें अगर 12.5 जोड़ूंगा तो 75% आएगा, जो कि होता है थ्री बाय फोर, करेक्ट। इसमें 12.5 जोड़ूंगा तो 87.5 परसेंटेज होता है, जो कि कितना आएगा, ये आ जाएगा सेवन बाई एट। और इसके बाद 12.5 जोड़ने पर 100% बन जाएगा, जो कि 1 होता है। तो 12.5 का टेबल याद रखिए, क्योंकि ये परसेंटेज आपको दिखते हैं कई बार, पांच बटे आठ, thirty seven by thirty seven point five, ये सारे जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट परसेंटेज वैल्यूज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत आसान सवाल। अगर मैं इस 5x को उठा के यहां ले आऊं तो बन जाएगा two x square plus five x plus one is equal to, ये फाइव एक्स इधर आएगा फिफ्टीन एक्स बन जाएगा। तो इस फाइव एक्स को उठा के दूसरे तरफ ले जाते हैं तो माइनस हो जाएगा ये, और माइनस होके वैल्यू हो जाएगा दस एक्स, टेन एक्स। तो two x square plus one है ये। आपको जो वैल्यू निकालना है वो x plus x plus one by two x चाहिए, तो मैं क्या करूंगा टू एक्स से डिवाइड कर लेता हूं, तो ये बन गया x plus one by two x, और यहां पर आपका वैल्यू फाइव आ जाएगा। ठीक है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आपको कुछ याद आ रहा है इस एक्सप्रेशन को देखने से? इसका आंसर क्या होता है, टू होता है। ये मैंने आपको कई बार बताया, रेशियो में भी बताया, सर्ड्स इंडाइसेस में भी बताया, अलजेब्रा में भी बताया। इसको आप डायरेक्टली थ्योरम के तहत याद रखिए। कभी भी आपको सवाल पूछ ले x is equal to two a b divided by a plus b, ये गिवन कंडीशन हो, दिया हुआ है ना, two into root three into root two divided by root three plus root two है, जिसमें ए बी का काम कौन कर रहा है, रूट थ्री और रूट टू कर रहा है। और सवाल अगर पूछे कि x plus a divided by x minus a plus x plus b divided by x minus b, इसका आंसर अगर आपसे पूछ रहा है तो हमेशा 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 इसका वैल्यू क्या होता है, टू होता है।
ठीक है, तो इसको आप कई बार मैंने बताया कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो के तहत ये सॉल्व होता है। अब मैं दोबारा यहाँ पर रिपीट नहीं करूँगा, आप लोग वीडियोस देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर रूट थ्री को नीचे लगा के कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, रूट टू को नीचे लगा के कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाना है, दोनों को जोड़ना है तो आंसर टू आ जाता है। ठीक है, एग्जाम में कभी भी आप कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाने मत जाना, ये आपको डायरेक्टली ही सॉल्व करना है। देखिए अगला सवाल, सेक अल्फा फाइव बाय फोर है। अगर ये अल्फा है तो सेक का मतलब होता है हाइपोटेन्यूज डिवाइडेड बाय बेस। अगर ये 90 डिग्री है, ये अल्फा है तो ये पाँच होगा, चार होगा, और तीन चार पाँच ट्रिपलेट होता है तो वहाँ से ये तीन हो जाएगा। सवाल में आपसे पूछ रहा है टेन अल्फा, टेन अल्फा का मतलब three by four divided by one plus three by four का स्क्वायर, मतलब नाइन बाय सिक्सटीन। तो थ्री बाय फोर तक तो ठीक था, नीचे डिनोमिनेटर में sixteen plus nine by sixteen आएगा, इस सिक्सटीन को मैं ऊपर भेज देता हूँ तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा चार बार, मतलब बारह, और डिवाइडेड बाय सोलह प्लस नौ होता है पच्चीस, तो ट्वेल्व बाय ट्वेंटी फाइव जो है उत्तर होगा बी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। टेन ए का वैल्यू है वन, मतलब ए का वैल्यू 45 डिग्री, टेन बी का वैल्यू है रूट थ्री, मतलब बी का वैल्यू 60 डिग्री। यहां तक क्लियर? आपसे पूछ रहा है cos A cos B sin A sin B, मतलब cos 45, cos 45 degree into cos 60 degree और sin 45 into sin 60 degree, इन सब का मल्टीप्लीकेशन आपसे पूछ रहा है। तो बताइए कितना आएगा? रूट थ्री बाई एट ही आना चाहिए, क्योंकि देखिए cos 45 का वैल्यू होता है one by root two, cos 60 का वैल्यू वन बाय टू होता है, sin 45 का अगेन वन बाय रूट टू और sin 60 डिग्री का रूट थ्री बाय टू होता है। तो ये रूट थ्री तो ऊपर का ऊपर रहेगा, टू टू ज़ा फोर होता है, root two into root two भी टू हो गया, मतलब two into two into two divide करोगे तो यहाँ पर रूट थ्री बाई एट जो है सवाल का सही उत्तर होगा। C is the correct answer for this question. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है यहाँ पर कॉट थीटा, अगर मैं इसको चार से काटूं तो ये चार ये तीन बन जाएगा, मतलब कॉट थीटा का वैल्यू दिया है ना थ्री बाय फोर, और कॉट थीटा का वैल्यू क्या होता है? आप कहेंगे सर कॉस बाय साइन होता है, मतलब इसको cos theta by sine theta लिख सकते हैं। और रेशियो में कई बार मैंने आपको बताया है कि ऊपर जितने वैल्यूज है वही वैल्यूज नीचे भी चल रहा है, डिग्री सेम है, तो डायरेक्टली आप इसका वैल्यू डाल सकते हैं इसमें। मतलब साइन थीटा की जगह पे चार, कॉस थीटा की जगह पे तीन, साइन थीटा की जगह पे चार, कॉस थीटा की जगह पे तीन, मतलब सेवन जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, कभी भी कॉस थीटा का वैल्यू और साइन थीटा का वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में नहीं होता, लेकिन अगर रेशियो में चीजें चल रही है तो आप यहाँ पर ऊपर नीचे इसका वैल्यू डाल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि वो फैक्टर जो है कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर in a triangle ABC D and E are points on side ABAC such that DE is parallel to BC, AD का वैल्यू दिया, DB का वैल्यू दिया, AE का वैल्यू दिया, EC का वैल्यू दिया, what is the value of x? Thales theorem का डायरेक्ट एप्लीकेशन, ठीक है, इसको हमने अच्छे से कवर किया है। आप लोग जानते हैं कि अगर एक ट्रायंगल बना है ABC, ए बी सी एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में दिया गया है डी और ई जो है ए बी और ए सी में एक बिंदु है, डी और ई जो है ए बी ए सी में कुछ बिंदु है ई में, और यहां पर अच्छा डी यहां पर ए बी में है और ई यहां पर ए सी में है, ठीक है। और अब आपको बताया गया कि ए डी का वैल्यू एक्स है, ठीक है, और डी बी का वैल्यू एक्स माइनस टू है, साथ में ए ई का वैल्यू है एक्स प्लस टू, ई सी का वैल्यू है एक्स माइनस वन, ठीक है। तो थेल्स थ्योरम क्या कहता है कि आपने यहां पर जब डीई को बनाया, जो कि डीई क्या है, पॉइंट्स इसमें है such that DE parallel to BC, DE अगर पैरेलल हो गया बीसी पर तो ये जिस अनुपात में एक साइड को काटता है उसी अनुपात में दूसरे साइड को भी काटता है। मतलब एडी बाय डीबी जो वैल्यू है x divided by x minus two बराबर होगा एई यानी कि x plus two divided by x minus का वन। अब आप चाहे इसमें डिविडेंडो लगा लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, सब आपके ऊपर है एक्स को कैलकुलेट करना, ठीक है। तो आप वैल्यूज सब्स्टिट्यूट करके भी देख सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा चाहे आप कैसे भी सॉल्व करिए। जैसे कि अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं तो ये एक्स माइनस वन यहां जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स होगा, ये यहाँ पे जाएगा तो x plus two into x minus two है तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर होगा, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया, माइनस एक्स बराबर माइनस चार है तो एक्स का वैल्यू फोर आएगा, फोर यानी बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया है, एडी जो है परपेंडिकुलर है बीसी पर, तो इन चारों में से क्या सही है? इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात हो रही है भाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है? इक्विलेटरल ट्रायंगल में सारे साइड्स इक्वल होते हैं और सारे साइड्स इक्वल हो गए तो सारे एंगल्स भी इक्वल होते हैं। जब बोला गया एडी जो है लंबवत है, लंबवत का मतलब परपेंडिकुलर, जब आप 90 डिग्री का यहां पर वैल्यू डालते हैं, ठीक है, और आपको रिलेशन दिया है एबी और एडी पर, तो अगर मैं यहां पर 60 डिग्री लगाऊं तो साइन 60 डिग्री जो होता है, साइन 60 डिग्री जो होता है ये होता है AD divided by AB. Sine 60 degree होता है रूट थ्री बाई टू, तो अगर दोनों का स्क्वायर कर दिया जाए तो एडी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एबी का स्क्वायर जो है ये हो जाएगा थ्री बाय फोर, ठीक। तो ये फोर एडी स्क्वायर जो है बराबर थ्री ए बी स्क्वायर के है, फोर एडी स्क्वायर जो है थ्री ए बी स्क्वायर के बराबर है। सी जो है सवाल का सही उत्तर है। और इसकी वैसे कोई आवश्यकता नहीं है, आप लोग को बस ये जानना है कि हाइट जो होता है ये root three by two times side होता है, ये मैंने आपको कई बार बताया है। तो हाइट यहाँ एडी है तो इसके जगह एडी डाल दीजिए और इसके जगह ए बी डाल दीजिए, क्योंकि साइड चाहे आप ए बी लीजिए चाहे बीसी लीजिए चाहे एसी लीजिए, इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब अगर ये ए है तो ये भी ए होगा और ये भी ए होगा, ठीक। साथ में आप ये भी जानते हैं कि अगर ये 90 डिग्री पर कट रहा है तो यही इसका मीडियन भी होगा, यही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी होगा, यही एंगल बाइसेक्टर भी होगा। केवल केवल ऐसा दो ही जगह पे होता है, पहला इक्विलेटरल ट्रायंगल में, दूसरा आइसोसेलेस ट्रायंगल में, वो भी तब जब आप इक्वल साइड के बीच से परपेंडिकुलर ड्रॉप करें। हर ट्रायंगल में ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो कुछ और बातें भी मैंने आपको बता दी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट पैटर्न है ये, बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न। इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कशन कर लेता हूं। कॉमन टेंजेंट का प्रॉपर्टी है, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन मैं कर लेता हूं। एक सवाल मैं ये वाला कराऊंगा, एक सवाल मैं खुद से क्रिएट करके अभी आपको यहां पर एक और कराऊंगा, ठीक है। तो पहले इसका पीछे का थ्योरी आप समझ लीजिएगा। ये 60 डिग्री ना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी कभी यहां पर जो एंगल होता है, शॉर्ट ट्रिक पहले बता देता हूं, एंगल सीपीएफ, सीपीएफ 60 डिग्री बन गया, और इस तरीके से कंजिक्यूटिवली अगर यहां पर एक सर्कल के ऊपर यहां सर्कल टच किया हुआ है, उसके बाद एक और सर्कल ऐसा टच किया हुआ है, तो R one, R two, R three का जो अनुपात होता है ये वन इस टू थ्री में बढ़ता जाएगा। मतलब आर वन आर टू का अनुपात one is to three, R two R three का अनुपात जो है वन इस टू थ्री होगा, इस रेशियो में ये बढ़ता रहता है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि आर वन अनुपात आर टू अनुपात आर थ्री का वैल्यू क्या है, तो ये हो जाएगा one is to three is to nine, one is to three is to nine. तो ये चीज आप नोट डाउन करना कि जब भी दो सर्कल के बीच में, ठीक है, एक मतलब कि दो सर्कल इस तरीके से आप टच करते हुए बना रहे, कॉमन टेंजेंट एक पॉइंट से बनाया गया, और ये कॉमन टेंजेंट अगर यहाँ पर P जो है, यहाँ पर 60 डिग्री का एंगल बन रहा है, पूरा एंगल, ऐसे कंडीशन में जो रेडियस होते हैं वो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होते हैं और वन इस टू थ्री के रेशियो में बढ़ते जाते हैं। सवाल क्या पूछ रहा है, R one plus R two, R one plus R two मतलब एक प्लस तीन, एक प्लस तीन करोगे चार, डिवाइडेड बाय नाइन करोगे तो यहाँ पर नीचे नाइन आ जाएगा क्योंकि आर थ्री नाइन है, इसका स्क्वायर रूट लेना है तो टू बाय थ्री इसका आंसर होगा, टू बाय थ्री मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर है। अब ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। चलिए यहां से मैं आपको कॉमन टेंजेंट का एक प्रॉपर्टी बता देता हूं, इसको आप बढ़िया से नोट्स बनाना। इस चीज को मैंने कॉमन टेंजेंट में आपको नहीं पढ़ाया था, तो मैंने जैसे बताया कुछ नई बातें भी मैं आपको बताऊंगा जो मैंने नॉर्मल क्लासेस में कवर नहीं किया, तो एक कॉन्सेप्ट यहां पर मैं अभी आपको कवर करा देता हूं, ठीक है। देखिए यहां से समझिएगा, एक डायग्राम मैं इस तरीके से बना रहा हूं कि यहां पर जो अगर दो टेंजेंट हम बनाते हैं इस तरीके से, जिसमें सर्कल इस तरीके से फंसे हुए हैं, ठीक है, ठीक है, ये सर्कल इस तरीके से फंसे हुए हैं, ये पॉइंट जो है P है, इस पॉइंट से हमने दो टेंजेंट बनाया है। ये जो सर्कल है पहला सर्कल, इसका रेडियस R है, तो अगर मैं यहां से इसके सेंटर्स को जोड़ दूं, ठीक है, इसका सेंटर जो है और इसका सेंटर यहां पर है, इसका सेंटर पी एक्स है, ये इसका वाई सेंटर है। तो आप लोग जानते हैं अगर मैं इसका रेडियस स्मॉल आर मान लूं और इसका रेडियस जो है कैपिटल आर मान लूं, रेडियस जो होता है वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पर परपेंडिकुलर होता है। तो ये जो पॉइंट पी ए है और इसको मान लेते हैं पी बी, साथ में इस पॉइंट को सी मान लेते हैं, इस पॉइंट को डी मान लेते हैं, ठीक। अब यहां से थोड़ा सा चीजों को समझना, अगर ये पूरा का पूरा एंगल यहां से लेकर यहां तक का पूरा का पूरा एंगल जो है थीटा है, क्या है, थीटा है, तो आधा आधा एंगल बढ़ जाएगा, ये वाला जो है थीटा बाय टू होगा और ये वाला एंगल भी थीटा बाय टू होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि भाई जब इस पॉइंट से जब आप सेंटर को जोड़ते हैं तो जो ऊपर है वो नीचे है, सिमेट्रिक फिगर है, कॉन्ग्रुएंसी से भी हमने कई बार ये चीज प्रूफ किया है, जो ऊपर है वो नीचे है, ठीक। तो यहां से ना थोड़ा सा हम कंस्ट्रक्शन करेंगे, कैसे कंस्ट्रक्शन करते हैं इसको समझना, ठीक।
सबसे पहली बात, ये जो एक्स टू वाई है, एक्स टू वाई है, इसकी लंबाई आप लोग जानते हैं, ये हो जाएगा आर प्लस आर, होगा कि नहीं होगा? ठीक, ये हो जाएगा आर प्लस आर. तो मैं क्या करूंगा, इसको इसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा, ए से parallel to X Y, A से पैरेलल टू एक्स वाई कुछ लाइन मैंने इस तरीके से ड्रॉ कर दिया। तो यहां से ए है, डी है, ये पॉइंट को ई मान लेते हैं। तो आपको ये समझना होगा कि ये लाइन जो है, मतलब ये जो पी वाई है, पी वाई जो है ये पैरेलल है किसके, ए ई के, ए ई के पैरेलल है, ठीक है। अब देखिए ये पूरा का पूरा लेंथ आर था, क्योंकि अब आप समझेंगे ये परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर, तो ऑटोमेटिकली जो ए एक्स है वो बी वाई के परपेंडिकुलर होगा ही होगा। ए एक्स जो है वो बी वाई के परपेंडिकुलर होगा ही होगा, होगा कि नहीं? क्योंकि देखिए ये 90 डिग्री 90 डिग्री है, रेडियस जो होता है टेंजेंट पर परपेंडिकुलर होता है। तो इसके तहत ये जो ए एक्स वाई ई है, ए एक्स वाई ई पैरेललोग्राम बन गया। क्या बन गया? पैरेललोग्राम बन गया। तो ऐसे कंडीशन में क्या हुआ कि ये अगर आर था, ये अगर स्मॉल आर था तो ये भी स्मॉल आर ही होगा, ठीक, ये भी स्मॉल आर होगा, ठीक है। तो अगर ये पैरेलल है, मतलब ये इसके पैरेलल है, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल से अगर ये थीटा बाय टू है तो ये भी थीटा बाय टू होगा, ठीक। ये जो बीई का वैल्यू है, ये जो बीई है, बीई का वैल्यू कितना हो गया, ये हो जाएगा आर माइनस का आर, यहां से लेकर यहां तक का लेंथ आर माइनस का आर होगा, क्योंकि पूरा लेंथ आर कैपिटल आर है, ये स्मॉल आर है, तो ये capital R minus small R हो जाएगा बीई का वैल्यू। अब यहां से ए ई का वैल्यू क्या है, जो आर प्लस आर है वही ये भी हो जाएगा आर प्लस आर, क्योंकि पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड जो है वो दोनों इक्वल होते हैं। तो अगर आप इस ट्रायंगल ए बी ई की बात करें, ट्रायंगल ए बी ई, इसमें यदि मैं साइन थीटा क्या है आपसे पूछता हूं, साइन थीटा क्या है मैं आपसे पूछता हूं, तो 90 डिग्री के सामने ये वाला जो है परपेंडिकुलर का काम कर रहा है, ये हाइपोटेन्यूज का काम कर रहा है, तो आप कहेंगे सर ये तो हो गया BE divided by AE, BE divided by AE, perpendicular divided by hypotenuse. देखिए बेस ये है 90 डिग्री यहां है, मतलब बेस ये है, हाइपोटेन्यूज ये है, परपेंडिकुलर ये है, तो परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज होता है, तो ये हो जाएगा R minus R divided by R plus R. Sorry ये साइन थीटा नहीं है, इसको करेक्ट करना, साइन थीटा बाय टू है, साइन थीटा बाय टू, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा यहां पर सोचें कि वैल्यू यहां पर जो है, अगर यहां पर आपको ये एंगल का आधा चाहिए, पूरा का पूरा एंगल है, इसका अगर आधा आपको चाहिए थीटा बाय टू, तो यहां theta by two sine theta by two का वैल्यू क्या है, capital R minus small R divided by R minus R, ये साइन थीटा बाय टू का वैल्यू। अगर आप इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएं ना, इसमें अगर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो आप लोग लगाएंगे तो एक रिजल्ट और आप नोट डाउन कर लेना जो बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि capital R by small R, इसका जो रेशियो होता है one plus sine theta by two, divided by one minus sine theta by two होता है। Very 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 important result, ठीक है। अगर आपको एंगल चाहिए तो capital R minus small R divided by capital R plus small R कर लेना, ये साइन थीटा बाय टू का वैल्यू होता है। थीटा बाय टू मतलब पूरे के पूरे एंगल का आधा। और वहीं अगर आपको इसका रेशियो चाहिए, इसके रेडियस का रेशियो और इसके रेडियस का रेशियो, उस केस में जो वैल्यू आता है तो यहां पर, अ, one plus sine theta by two होगा यानी थर्टी डिग्री, और ये थर्ट-, अ, मतलब कि थीटा बाय टू होगा और one minus sine theta by two होगा नीचे। थर्टी डिग्री इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि अगर हमारा जो क्वेश्चन है उसमें आप देखेंगे तो थीटा कितना है, उसमें थीटा है सिक्सटी डिग्री का। तो अगर थीटा सिक्सटी डिग्री है तो कि-, आप मेरे को ये बता सकते हैं कि साइन थीटा बाय टू क्या होगा। मैं अगर थीटा को यहां पर सिक्सटी डिग्री डाल देता हूं, थीटा इज इक्वल टू अगर मैं सिक्सटी डिग्री डाल देता हूं तो साइन थीटा बाय टू क्या होगा? आप कहेंगे सर ये तो थर्टी डिग्री हो गया, ये हाफ हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में one plus half divided by one minus half होगा, तो आर बाय आर जो है वन प्लस हाफ मतलब थ्री बाय टू और आर माइनस हाफ मतलब वन। तो ऐसे कंडीशन में थ्री इज टू वन का रेशियो बनता है रेडियस का। क्लियर है? तो इसीलिए जब theta is equal to sixty degree हो गया, ऐसे कंडीशन में रेडियस का रेशियो एक अनुपात तीन में बढ़ता है। अब एक सवाल मैं आपको यहां पर करा देता हूं, इसका आंसर बताना आप लोग, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया हुआ है, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यहां पर एक सर्कल इस तरीके से और इसके नीचे ठीक नीचे एक सर्कल और इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मैं एक्सटेंड कर लेता हूं, ठीक है। तो एक सर्कल इस तरीके से है, दूसरा सर्कल यहां पर इस तरीके से है। तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है यहां पर, ठीक है। ये जो सर्कल है इसका एरिया दिया हुआ है आपको फोर पाई, इसका एरिया दिया हुआ है, आपको बताना है इसका एरिया क्या होगा, ठीक। तो देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात हो रही है तो आप जानते हैं कि यहां जो एंगल बनता है साठ डिग्री का बनता है। तो अगर यहां रेडियस आर है और यहां रेडियस कैपिटल आर है तो इसका जो रेशियो होता है वन इज टू थ्री का होता है। अब पाई आर स्क्वायर बराबर इतना था तो पाई आर स्क्वायर बराबर इतना है, तो यहां जो रेडियस होगा इसका वैल्यू कितना होगा, इसका वैल्यू टू होगा। अगर ये टू है तो इसका रेडियस जो है सिक्स हो जाएगा, करेक्ट। और अगर इसका रेडियस सिक्स है तो इसका जो एरिया आएगा ये आ जाएगा थर्टी सिक्स पाई, क्योंकि पाई आर स्क्वायर होता है। या आप डायरेक्टली ये भी कर सकते हैं कि फोर है तो रेडियस तो वन इज टू थ्री है, तीन गुना है, तो एरिया जो है इसका नाइन टाइम्स हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको आप बढ़िया से नोट डाउन करना। अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर मैंने जो आंसर लिखा था one plus four by nine ऐसा क्यों था, ठीक है। वन प्लस थ्री बाय नाइन मतलब ये one is to three is to nine में था तो ये फोर बाय नाइन आएगा, मतलब टू बाय थ्री इसका आंसर होगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, देखने में लग रहा है कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दिया ट्रायंगल एबीसी जो है इसके साइड्स एबी और AC have been produced to D and E, bisector of CBD and CE CB BCE meet at O and angle A is sixty four degree, what is the angle of BOC। तो एक ट्रायंगल दिया हुआ है भाई एबीसी, इसमें एबी और एसी को बढ़ाया जाता है और एंगल बाइसेक्टर जो है किसके किसके एबी और एसी को कहां तक बढ़ाया गया, डी तक और ई तक।
अब सीबी का एंगल सीबीई, सीबीडी, अच्छा सीबीडी का एंगल बाइसेक्टर मतलब इस एंगल का बाइसेक्टर और साथ में बीसीई का एंगल बाइसेक्टर, दोनों मिलते हैं एक पॉइंट पर, पॉइंट ओ पर। आपको एंगल बीओसी चाहिए, बीओसी होता है 90 डिग्री माइनस का एंगल ए बाई टू, इसके बारे में मैंने डिस्कशन किया। अगर इन सेंटर की बात हो रही है तो वहां 90 डिग्री प्लस होता है, मतलब इन दोनों का एंगल बाइसेक्टर जहां मिला वो इन सेंटर होता है। लेकिन अगर बाहर एक्सटीरियर एंगल का एंगल बाइसेक्टर जहां पर मिलता है उसे हम क्या कहते हैं, वो होता है आपका एक्स सेंटर। ऐसे कंडीशन में 90 degree minus A by two होता है। तो 90 माइनस इसका आधा 32 डिग्री, 30 माइनस करोगे तो 60, 2 डिग्री और माइनस करना है तो 58 डिग्री आएगा आंसर, ठीक है। सो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए एक आखिरी सवाल और, length of a triangle are and breadth of a triangle is increased by 40%, 70% respectively, percentage increase in the area. तो एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल होता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ। इस सवाल को करने के बहुत सारे तरीके हैं। अगर आपने लेंथ को बढ़ाया 40% से, मतलब सक्सेसिव परसेंट चेंज लगेगा क्योंकि ये वैल्यू आपका 40% से बढ़ रहा है और इसी वैल्यू को आप बढ़ा रहे हैं 70% से, तो आप जानते हैं कि अगर यहां पर एक वैल्यू जो है 40% से बढ़ रहा है जो कि एक्स के बराबर है, दूसरा वैल्यू वाई परसेंट से बढ़ रहा है जो कि, अ, 70 के बराबर है, तो ये जो है परसेंटेज नेट से चेंज होता है और इसका वैल्यू होता है x plus y plus X Y divided by 100। तो एक्स प्लस वाई मतलब 40 प्लस 70 110 plus X Y divided by 100 करोगे तो 28 आ जाएगा, ठीक है। 70 का 10 और 40 का 10 दोनों 100 से कट गया, बटा, बचा कितना, 4 इंटू सेवन ट्वेंटी एट, दोनों को जोड़ोगे तो 138 परसेंटेज आएगा। मतलब 138 परसेंटेज से यहां पर इंक्रीमेंट हो रहा है पूरे के पूरे एरिया का, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आशा करता हूं कि ये जो प्रैक्टिस सेशन है ये आपको काफी फायदेमंद लग रहे होंगे और इससे जो है आपका प्रैक्टिस जो है वो बढ़ रहा होगा, क्योंकि सारे टॉपिक्स इसमें कवर्ड है जिस तरीके से एग्जाम में आपका क्वेश्चन आता है। हाँ, हालांकि आपको यहाँ पर एक और चीज दिखाई दे सकता है कि शफल्ड हो questions, मैंने थोड़ा सा यहाँ पर शफल नहीं किया है, सवालों को एक लाइन में जमाया है, ठीक है। तो आपके एग्जाम में जो है क्वेश्चन थोड़े से और शफल्ड देखने को मिल सकते हैं, ठीक। तो जो प्रैक्टिस सेशंस की जो सीरीज है उसमें मैंने बताया था maths के दो पेपर, SSC CGL के दो, CHSL के, और बाकी जो है हम लोग क्रिएट करके आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ये पहला है, थोड़ा सा मैंने आसान रखा, रखा है यहाँ पर। आगे आने वाले जो प्रैक्टिस सेट हमने जो डिस-, अ, जो बनाया है, डिजाइन किया, उसमें थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल मैं बढ़ाते चलूंगा, ठीक है। तो आप लोग रिवीजन बढ़िया से कर रहे होंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूं, क्योंकि CHSL का एग्जाम जो है अगले महीने मई में होना है। अच्छे से प्रिपरेशन करिए, काफी समय जो है हमने आपको दिया है, पूरा सिलेबस आपका मार्च एंड तक कंप्लीट हो गया था, अब ये अप्रैल के महीने में प्रैक्टिस सेशन भी आपको दिया जा रहा है, तो फायदा उठाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीजें हैं। और अगर आपको चीजें पसंद आ रही है तो लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके इस लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि और बेहतर कंटेंट के साथ हम आपको यहाँ पर चीजें दें। इन्हीं कुछ बातों के साथ थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेशन में मिलते हैं फिर कुछ 25 सवालों के साथ। Thank you so much.